हम सब लोग देख रहे हैं कि हमारी अर्थवेवस्था भारती अर्थवेवस्था की स्थिती बहुत अच्छी नहीं है भारती अर्थवेवस्था काफी नाज़ुक दौर से गुजर रही है हम सब लोग देख रहे हैं कि किस तरह से डॉलर के मुकाबले में रुपया दिन प्रते दिन कमजोर होता जा रहा है और इन सब चीजों की मार हमारे देश के एक आम आदमी को भुगतनी पड़ती है ऐसा क्यूं है कि आज भी भारत एक विकास शील देश है 75 साल हो गया जादी को आज भी विकास शील देश गरीब देश माना जाता है हम सब चाहते हैं कि भारत विक्सित देश बने हम सब चाहते हैं कि भारत अमीर देश बने और हम सब चाहते हैं कि हर भारत वासी भारत का हर परिवार अमीर परिवार बने इसके लिए बहुत सारे कदम उठाने की जरूरत है बहुत सारे स्टेप्स लेने की बहुत सारे एफर्ट्स करने की जरूरत है हमें बड़ी संख्या में स्कूल खोलने है हमें बड़ी संख्या में अस्पताल बनाने है हमें बड़ी संख्या में बहुत बड़े स्तर के उपर बिजली का सड़कों का इंफरसेक्चर को तयार करना है लेकिन efforts तभी फली बूत होते हैं जब हमारे उपर देवी देवताओं का आशिरवाद होता है efforts करने चाहिए हम सब लोग अपनी अपनी जिंदगी में efforts करते हैं लेकिन हम कई बार देखते हैं कि efforts कर रहे efforts कर रहे नतीजे नहीं आ रहे उस वक्त लगता है कि अगर देवी देवताओं का आशिरवाद हो तो efforts फलिभूत होने लगते हैं, efforts के नतीजे आने लगते हैं परसो दिवाली थी दिवाली पे हम सब लोगों ने अपने अपने घर पे श्री गनेश जी और श्री लक्ष्मी जी का पूजन किया हम सब लोगों ने भगवान से सुख शान्ती की प्रार्थना की हम सब लोगों ने अपने अपने परिवार के लिए देश की सम्रिधी के लिए प्रार्थना की हम ये भी देखते हैं कि जितने बिजनस करते हैं, व्यपारी हैं, इंडस्टिरलिस्ट हैं सब लोग अपने अपने यहां अपने कमरे में जरूर लक्षमी जी की और गनेश जी की मूर्ती लगा के रखते हैं और रोज सुबह काम शुरू करने के पहले उनकी पूजा करते हैं आज मेरी केंद्र सरकार से प्रधानमंत्री जी से अपील है भारतिय करेंसी के उपर एक तरफ गांधी जी की तस्वीर है वो वैसे ही रहनी चाहिए लेकिन दूसरी तरफ श्री गनेश जी की और श्री लक्ष्मी जी की तस्वीर भारत्य करंसी के उपर लगाई जाए जैसा मैंने कहा कि हमें अपनी अर्थ्वेवस्था को सुधारने के लिए भारत को आगे तरक्की देने के लिए बहुत सार एफ़र्ट्स की जुरूरत है दूसरी तरफ अगर लक्ष्मी जी की और गनेश जी की तस्वीर होगी तो इससे पूरे देश को उनका आशिरवाद मिलेगा लक्षमी जी को समरिधी की देवी माना गया है गनेश जी जितने विघन होते हैं उनको हरने वाला उनको देवता माना गया है विघन दूर करने वाला देवता माना गया है तो उन दोनों की तस्वीरें उसके उपर लगनी चाहिए हम यह नहीं कहा रहें कि सारे नोट बदले जाएं लेकिन जितने fresh notes छपते हैं अभी जो notes हैं वो as it is रहें लेकिन जो हर महीने fresh notes छपते हैं वो fresh notes के उपर यह शुरुवात की जा सकती है और धीरे धीरे करते करते circulation में काफी मात्रा में यह वाले नहीं note आ जाएंगे Indonesia एक Muslim country है 85% से जादा उनकी अबादी Muslim है 2% से कम हिंदू हैं वहाँ पे लेकिन उन्होंने भी अपने note के उपर गनेश जी की तस्वीर शापी हुई है तो मैं समझता हूँ कि यह एक बहुत एहम कदम है जो कि केंद्र सरकार को उठाना चाहिए आज मैं आप सब लोगों के माध्यम से मीडिया के माध्यम से इस देश के 130 करोड़ लोगों की तरफ से केंद्र सरकार से और माननिय प्रधानमंत्री जी से अपील करता हूँ कि भारत्य करेंसी के उपर लक्षमी जी की और गनेश जी की तस्वीर लगाई जाए अगर इस पे कोई प्रश्न है आपके तो अभी परसों दिवाली का जब पूजन कर रहे थे तो उस वक्त मन के अंदर एक भाव आया उस वक्त मन के अंदर एक बहुत स्ट्रॉंग भाव आया कि अगर भारत्य करेंसी के उपर अगर ऐसा हो हम सब लोग पूजन करते हैं तो अगर भारत्य करेंसी के उपर भी यह हो मैं यह नहीं कहा रहा है यह करने से मातर से केवल अर्च वस्ता सुदरेगी बहुत सारे एफ़र्ट्स करने की जरूरत हैं लेकिन वो एफ़र्ट्स तब फली भूत होते हैं जब देवी देवताओं का आशिरवाद होता है जैसा मैंने का कि हम किसी के खिलाफ नहीं बोल रहे हैं हम यह नहीं कह रहे हैं इसको हटाओ उसको रखो उसको हटाओ किसी के भी खिलाफ नहीं है और जब इंडोनेशिया कर सकता है तो हम भी कर सकते हैं इसमें किसी को अपत्ति होनी नहीं चाहिए और सब की सम्रिधी की बा पूरी देश के संपन्यत्र की बात, जैसे में आत्व को रचा है, जता कि अगर इंडोनेशिय कर सकता या, इन्डोनेशियminute भी को चुना, तो हम भी कर सकते है, हमारे देश में भी भी हो सकता है, और लक्षमी जी के साथ, लक्षमी जी एक ऐसी देवी है जिनको समरिध्य और स आरोप लगाने दीजिये, लेकिन मुझे लगता है कि आप किसी से भी बात कर लीजे, मैंने पिछले कुछ दिनों में कई लोगों से बात की, सब लोगों को लगा कि ये बहुत अच्छा एडिया और ये होना चाहिए. मैं कल परसों में उनको एक चिठी लिखूँगा, कलिया परसों, और उस चिठी के माध्यम से भी मैं उनसे अपील करूँगा. हम पूरी तरह से तयार हैं और इन लोगों ने जितने भी एफर्ट्स किये चुनाव टालने के गलत तरीके से इन्होंने डिलिमिटेशन किया, बता रहे हैं इस तरह से कर दिया कि बीजेपी का एरिया एक साथ कर दिया, दूसरे वोट एक साथ कर दिया, जो मर्जी कर ले हैं लेकिन दिल्ली की जंता इनको नकारने वाली है ये लोग बहुत सारी कोशिशे करेंगे, जो भी असुरी शक्तियां होती हैं, वो सच को दबाने के लिए, इमांदारी को दबाने के लिए पूरी कोशिश करती हैं ये सब जैसे मैंने कहा, ये सब असुरी शक्तियां हैं, जो हमारे खिलाफ एकटी हो गई हैं और ये जितना मर्जी कुछ कर ले, ये जंता को दबानी सकती है, जंता की आवाज है, दिल्ली की जंता ने देखा की आम आदमी पार्टी को स्कूलों की जिम्मेदारी दी, इन्होंने स्कूल अच्छे कर दिये, आम आदमी पार्टी को अस्पतालों की जिम्मेदारी दी, इन्होंने अस्पताल अच्छे कर दिये, तो अब दिल्ली की जंता कह रही है, एक बार इनको सफाई की भी जिम्मेदा दिल्ली के लोगों ने पिछले कुछ सालों में प्रदूशन के उपर काफी काम किया है काफी मेहनत की है उसकी वज़े से प्रदूशन में गिरावट आई है यह अच्छी बात है प्रदूशन बढ़ा नहीं है अक्सर देखा गया कि जैसे जैसे विकास होता है वैसे वैसे प्रदूशन बढ़ता जाता है जादा वहिकल जाते हैं सड़क पे और प्रदूशन बढ़ता है लेकिन दिल्ली में प्रदूशन बढ़ने की बजाए कम होने लगा है यह यह दिखाता है कि हमारे अफर्ट सही दिशा में है उन्हें फर्ट्स में और तेजी करने की जरूर्ट है सो जो नतीजें आएं वो काफी उत्सा वर्धक हैं लेकिन हम उनसे सैटिसफाइड नहीं हैं अभी हमें और भी बहुत आगे जाने की जरूर्ट है और हम दिल्ली को दुनिया का सबसे क्लीन एर वाला शेहर बनाएंगे जनता चुनाव लड़ेगी आप देखिएगा दिल्ली की जनता इधर चुनाव लड़ेगी और गुजरात की जनता उधर चुनाव लड़ेगी इधर दिल्ली की जनता इनके 15 साल के कुशासन से दुखी है उधर गुजरात की जनता इनके 27 साल के कुशासन से दुखी है अगर मैं आप से पूछ हूँ आप इनसे पूछ लिजेगा ये भी PC करते है रोज कि 15 साल के शासन में बीजेपी ने MCD में एक काम करा हूँ इनोंने मैं चैलेंज करता हूँ आज एक अच्छा काम गिना दे कि हमने 15 साल में ये एक अच्छा काम करा है एक काम भारते जनता पार्टी 15 साल से दिल्ली नगर निगम में काम कर रही है एक काम गिना दे जो इनोंने अच्छा किया गुजरात में 27 साल से काम कर रहे है एक काम गिना दे जो इनोंने अच्छा किया और आहम आदमी पार्टी ने 7 साल में क्या अच्छे काम किया बाहर सड़क पे चले जाना किसी आदमी से पूछ लेना केजरिवाल ने के वो आपको गिना देगा थैंक यू अर्विंद केजरिवाल वो काल नेमी की तरह है मुह में राम बगल में छुरी ऐसे में इनका विश्वास नहीं किया जा सकता ये क्या कह रहे है अगर सही माइने में आप इस बात पे गंभीर है कि नोट के उपर लक्षमी जी और गड़ेश जी की फोटो आनी चाहिए तो आपको तुरंत अपने मंत्री इमरान हुसैन से और अमानतुल्ला खान अपने बिधायक से इसकी प्रेस कॉन्फरेंस करानी चाहिए ताकि यह पता किया जा सके कहीं आप सिर्फ राजनीती तो नहीं कर रहे हैं इस पर और दूसरी चीज़ जो आपके मंत्री और आपके प्रदेश सद्यक्ष लगातार हिंदू देवी देवताओं को गाली दे रहे हैं राम, कृष्ण, ब्रह्म, विश्ण, महें सब के अस्तित्त पे ही प्रश्ण उठाते हैं उनको तुरन तबको अपने पार्टी से सस्पिंड करना चाहिए तब हम समझेंगे कि अरविंद केजरिवाल आप कहीं से इस प्रस्ताव पे सिरियस हैं वैसे हमें पता है गुजरात में जो सर्वे हुआ है उसमें आम आदमे पार्टी को जीरो सीटा रही है इससे बौक लाए हुए आप कोई भी चुनाविये स्टंड कर सकते हैं दिल्ली के मुख्यमंत्री आदनी अरविंद केजरिवाल ने भारत के प्रधान मंत्री और भारत की सरकार से मांग की है कि सुख समरिद्धी और खुशाली के देवता भगवान गडेश माता लक्ष्मी की फोटो जो नई करंसी छापी जाए राष्टपिता महत्मा गांधी की फोटो एक तरफ हो और दूसरी तरफ भगवान गडेश और लक्ष्मी की फोटो हो और इसके पीछे उनकी मंसा देश की खुशाली समरिद्धी के लिए देवी देवताओं के आशिरवाद की है आज भारत की अर्थववस्था एक गंभी संकट के दौर से गुजर रही है हमको अपने सारे अफ़र्ट करने हैं सिक्षा पे स्वास्थ पे बिजली पे पानी पे देश को महगाई से बचाने के लिए लेकिन इसके साथ साथ देवी देवताओं का भगवान का आशिरवाद भी अवस्थक है और इसलिए उन्होंने भारत के प्रधानगंत्री और भारत की सरकार से मांग की है कि एक तरफ राश्चपिता जो भी नई करनसी चापी जाए जो करनसी मार्केट में है वो रहे और जो अभी नई करनसी चापी जाए उसमें एक तरफ राश्चपिता महत्मा गांदी की फोटो और दूसरी तरफ भगवान गड़ेस लक्षमी की फोटो हो लेकिन मैं देख रहा हूँ कि जब से अर्विंद केजरिवाल जी ने प्रेस कॉन्फरेंस की है पूरी की पूरी भारती जंता पाटी उपर से लेके नीचे तक सारे प्रवक्ता सारे नेता इसके विरोध में मैदान में उतरा है उसके खिलाफत कर रहे है कह रहा है ऐसा नहीं होना चाहिए ऐसा तो बिल्कुल नहीं होना चाहिए अरे बहीं इंडोनेसिया जैसे मुल्क जहां पर 85% मुस्लिम पॉपुलेशन है वहां की करंसी पर भी भगवान गडेस आपको की फोटो मिल जाएगी भगवान गडेस की और अगर ये डिमांड दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरिवाल जी ने कर दी तो भारती जनता पार्टी के प्रेट में दर्द की हो रहा है भारती जनता पार्टी इसका विरोध क्यों कर रही है सारी लीडर्सिप, सारे नेता, सारे प्रवक्ता इसके खिलाब क्यों है मैं बीजेपी से चाहता हूँ अपना सपस्ट मत सामने रखे और प्रधान मंत्री जी अपना मत सपस्ट कर रहे कि दिल्ली के मुक्ह मंत्री अरविंद केजरिवाल जी की जो मांग है उससे वो साहमत है, असामत है और विरोध कर रहे हैं तो क्यों कर रहे है मुझे इतनी बात कह रही थी, आपके कोई प्रस्ट हो तो पूछ सकते है देखे ऐसा है कि बीजेपी एक लाइन में जवाब दे वो अरविंद केजरिवाल जी के सुझाओ इस प्रस्ताओं के साथ खड़ी है या खिलाफ में है बातों को घुमाने से काम नहीं चलेगा वो विरोध क्यों कर रहे हैं इसका जवाब देखे दन्यवाब